और इस वक्त उत्तर प्रदेश पुलिस के पूर्व अधिकारी शैलेंद्र सिंह हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं, जिन्होंने mukhtar ansari पर कार्रवाई की थी। शैलेंद्र जी, News18 पर दर्शक आपको सुन रहे हैं और कहा जा रहा है कि mukhtar ansari जिसकी heart attack से मौत हो गई, जिसका लंबा आपराधिक इतिहास रहा, एक तरीके से अपराध के भी एक युग का अंत हुआ है। कितनी मुश्किलें थीं उस दौरान पुलिसिंग में जब मुख्तार जैसे डॉन्स या मुख्तार जैसे माफियाओं की तूती बोला करती थी, उस पर कार्रवाई करना या mukhtar ansari पर कोई किसी लीगल कार्रवाई के लिए हाथ रखना ही अपने आप में कितना जोखिम भरा था।
बात सही है, उस वक्त आज से 20 साल पहले मुख्तार का अपना चरम था। आप उसका क्या हौसला था, कितना बुलंद, इससे अंदाज लगाइए कि मऊ के दंगे में जब वहाँ पे कर्फ्यू लगा हुआ था, वो खुली जीप में छत पे बैठ के घूम रहा था। तो आप उससे अंदाज लगा लीजिए कि कितना उसका तूती बोल रही थी उसके उस पूरे पूर्वांचल में। और सरकार उसके निर्देश पे काम करती थी, जिसके खुद भुक्तभोगी मैं हूँ।
हम्म।
पोटा जैसा कानून लगा हुआ, लाइट मशीन गन की सिंगल रिकवरी अब तक पूरे उत्तर प्रदेश में है, उसमें उसका संलिप्तता थी। एविडेंस एक्ट के तहत पूरा कवर है, उसका फ़ोन टेप है, फिर भी मुलायम सिंह की सरकार ने पोटा कानून उस पर से हटा दिया, आउट ऑफ वे जाके। ये स्टेट का कानून नहीं था, ये सेंट्रल कानून था। तो ऐसी दशा में जब सरकार पूरी तरह से माफियाओं के जेब में हो, उनके निर्देश पे चल रही हो, तो कोई भी उन पे कार्रवाई करने की हिम्मत ही नहीं कर सकता, बात भी करने करना दूर रहा।
हम्म।
तो ऐसी दशा में अगर मैंने कार्रवाई की, हिम्मत की, तो वो खामियाजा भी हमको भोगना पड़ा और उसका हम ही को नहीं, पूरा पुलिस का मनोबल डाउन हुआ।
हम्म।
जो एसटीएफ अपने नाम से काम के लिए जानी जाती थी, उसका इतना नाम था, अपराधियों में खौफ थी, एक मैसेज चला गया कि यार ये एसटीएफ भी कोई चीज़ ऐसी नहीं है, सरकार अगर माफियाओं के साथ है तो ये सब भी पुलिस, आम पुलिस की तरह इनको डील किया जा सकता था।
जी।
लेकिन मैं धन्यवाद दूंगा माननीय योगी जी का कि इनके आने के बाद परिस्थितियां बदली। वही mukhtar ansari जो पंजाब जेल में ऐश कर रहा था, 3 साल पहले उसको घसीट के यहाँ लाया गया, व्हील चेयर पे आ गया। जो दूसरे को धमकी देता था आज अपनी जान की भीख मांग रहा था। उसकी पूरी संपत्ति जो उसने भय के साम्राज्य से आर्थिक साम्राज्य बनाया था, वो गैंगस्टर एक्ट में जब्त होने लगे। जो पब्लिक गवाही नहीं देती थी वो गवाहियाँ आने लगी कोर्ट में। कोर्ट तो गवाही पे चलती है, कानून एविडेंस पे चलती है।
जी।
तो ऐसी दशा में जो दशकों तक पुराने केस थे जिस पे कोई सज़ा नहीं हो रही थी, पिछले एक साल में दो-दो बार इस पे उम्र कैद की भी सज़ा हो गई। तो निज़ाम बदला, शासन बदला, पब्लिक का भरोसा हुआ, पब्लिक को गवाहों को प्रोटेक्शन मिला और उसी का नतीजा कि न्यायालय से कन्विक्ट भी होने लगे।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें बदली। रही बात इसकी मौत की, तो इसने ये पूरा ये जो किया था, कर्म जो कहते हैं ना, कर्म कहीं आपके जाते नहीं, आपके साथ ही रहते हैं, देर सवेर आपके सामने आते हैं। तो इसके सामने भी इसके कर्म आए और जो भय दूसरे पे कायम किया था वही भय इस पे हावी हो गया और अटैक से इसकी मृत्यु हो गई।
जी शैलेंद्र जी, आपने बताया कि जाहिर सी बात है जब राजनीतिक संरक्षण मिलता है, सरकारें आउट ऑफ the way जाकर कोई केंद्र का कानून हटा देती हैं, जब इस तरह का उदाहरण या संदेश निकलता है तो पुलिस का मनोबल जाहिर तौर पर डाउन होता है और आम जनता भी यही सोचती है कि भाई एक आम आदमी को तो कहीं न्याय है ही नहीं। आप उस दौर में अधिकारी रहे, एक अधिकारी के लिहाज से सिस्टम के विपरीत जाके खड़े होना, ऐसे माफिया पर कार्रवाई के लिए सोचना और उसके बाद राजनीतिक संरक्षण जैसी बात सामने आना, तो एक पुलिस अधिकारी के लिए, एक ऑफिसर के लिए भी ये बहुत बड़ी चुनौती है, उसकी सुरक्षा के लिहाज से, उसके करियर के लिहाज से।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये सबसे बड़ी तो करियर तो है ही है, उसकी जान की भी सुरक्षा की बात है। इसने एडिशनल एसपी तक पे गोली चलवाई, जेलर की हत्या कराई, तो ये सब उदाहरण सामने थे। तो मेरे लिए तो सर्विस से हटने के बाद और आसान टारगेट था इसका मैं, लेकिन मैं ऊपर वाले का आशीर्वाद कह लीजिए, आप लोगों का प्यार था कि मेरा ये पूरा केस मीडिया के सामने था और लोगों ने ही, वेल विशर्स जो हमारे थे, उन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में जाके पीआईएल किया कि अगर इस तरह से सरकार चली, आउट ऑफ वे जाके माफियाओं को समर्थन करने लगी, तो कल को पूरा सिस्टम कोलैप्स हो जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट से उसमें मुलायम सिंह की सरकार को नोटिस भी जारी हुआ था। तो मुझे अगर मैं जिंदा बचा रहा तो मात्र इस कारण बचा रहा है कि न्यायालय लगातार इस चीज़ की मॉनिटरिंग कर रहा था।
हम्म।
लोगों ने मुलायम सिंह को यहाँ तक समझाया था कि शैलेंद्र पर एक खरोच भी आ गई तो आपकी गवर्नमेंट गिर जाएगी। विपक्ष उस समय विधानसभा नहीं चलने दे रहा था, मुझे याद है भाजपा विपक्ष में थी। मेरी सिक्योरिटी इन लोगों ने ले ली थी, लास्ट में इन लोगों को देनी पड़ी एक मामूली सिक्योरिटी, वो भी दिया था, लेकिन दिखाने के लिए था कि भाई चलो अपने हम बात कर सकते हैं, रख सकते हैं, अगर कल को इस पर कुछ हुआ तो हमने तो सिक्योरिटी दी थी। तो हर तरह के चैलेंजेस थे जिनको फेस किया मैंने पिछले 20 साल में, मैंने और मेरे परिवार ने, चाहे वो जान माल का खतरा हो, चाहे वो अपने रोजी रोटी के संकट हो, ये सब फेस किया मैंने।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज इस बात का मुझे सुकून है कि ऊपर वाले के घर देर है, अंधेर नहीं है। जो बुरा कर्म किया है वो उसके सामने आया। मैंने अपने जो कर्म निष्पक्षता से, ईमानदारी से कर्तव्य अपना निभाया, वो मेरे कर्म है कि आज मैं एक अच्छी पॉजिटिव सोच के साथ आज भी काम कर रहा हूँ जनता के बीच में और आप सबके बीच में सुरक्षित हूँ।
हम्म। हम्म। जी आप शैलेंद्र जी, 17 साल 20 साल तक आप एक माफिया के सामने डटकर खड़े रहे, लीगल लड़ाई लड़ते रहे, बगैर खुद की सुरक्षा, पारिवारिक भी दिक्कतें होती हैं, ऐसे में बार-बार खुद को धमकियां मिलने की शिकायतें बहुत से ऐसे लोग करते हैं जो ऐसे माफियाओं के विपरीत लीगल लड़ाई लड़ रहे होते हैं। परिवार की सुरक्षा खतरे में होती है, कई बार छिप कर रहना पड़ता है और एक तरीके से देखिए तो परिवार के लिए भी एक संघर्षपूर्ण समय होता है। बहुत बार लोग साथ नहीं रह पाते, अलग-अलग छिप करके रहना पड़ता है। तो ऐसे में ये सत्रह साल बीस साल की जो ये पूरी लड़ाई, ये पूरा संघर्ष रहा, आपके और आपके परिवार पर क्या बीती और आपको लग रहा था कि एक दिन ऐसा आएगा जब ऐसे माफियाओं के खिलाफ भी कार्रवाइयां हो सकती हैं?
बिल्कुल सही बात है, परिवार के लिए बहुत ही संकट की घड़ी थी, खासकर जब मैं दो दो बार अरेस्ट होके जेल गया और जिन थानों का मैं सर्किल का इंचार्ज होता था उन्हीं लॉकअप में मुझे भर्ती किया डाला गया, घसीट के मेरे कपड़े फाड़ के उन जेलों में उन अपराधियों के साथ डाला गया मुझे जिनको मैंने स्वयं अरेस्ट करके जेल भेजा था, खूंखार अपराधी। तो एक मनोबल तोड़ने का तो इन लोगों ने पूरा प्रयास किया और मुझे इस बात की चिंता थी कि आज मैं निकला हूँ, मुझे बहुत से लोग वॉच कर रहे हैं, अगर एक शैलेंद्र अपना मनोबल गिराता है तो निश्चित है आने वाले समय में एक बड़ा गलत संदेश जाएगा। तो मैंने अपनी चुनौतियों को अपने तक सीमित रखा, किसी को बाहर नहीं जनता में जाने दिया और एक पॉजिटिव सोच के साथ मैं लगातार पूरे उत्तर प्रदेश में काम करता रहा, चाहे आरटीआई में हो, चाहे आज किसानों के बीच में काम कर रहा हूँ, या गौ संवर्धन पे काम कर रहा हूँ, या ग्रीन एनर्जी पे काम कर रहा हूँ, या ऑर्गेनिक फूड पे काम कर रहा हूँ।
हम्म।
तो मैंने इन चुनौतियों को अपने तक सीमित रखा, अपने परिवार तक सीमित रखा और एक यूथ में ये संदेश दिया कि तुम लोग अगर निजाम नहीं बदलोगे, तुम लोग डेमोक्रेसी में अंतिम ताकत तुम्हारे पास है, तुम लोग नहीं बदलोगे।
हम्म।
मान लो पुराने लोग तो जो पुराना सोचते हैं वो अपनी जगह है, तुमको तो जॉब चाहिए, तुमको तो सब कुछ बदलना है, इन माफियाओं से पिंड छुड़ाना है। एक समय में सिंगापुर अपराधियों माफियाओं का गढ़ था, रातों रात वहाँ से सब साफ हो गया और आज सिंगापुर प्रोग्रेस करके कहाँ पहुँचा।
जी।
तो ये यूथ ने समझा और धीरे धीरे यूथ ने देखिए जो इन लोग माफियाओं का सपोर्ट करते थे आज वो विपक्ष में बैठे हैं।
हम्म।
और दुर्भाग्य में मैं ये देख रहा हूँ, उनका उनका दुर्भाग्य देख रहा हूँ, देश का नहीं है, कि पुनः उन लोग इनको सपोर्ट कर रहे हैं श्रद्धांजलि देने के नाम पे और तमाम इनके पक्ष में डायरेक्ट इनडायरेक्ट खड़े होके।
हम्म। जी जी बिल्कुल, मैं इसी पर आना चाह रही थी शैलेंद्र जी।
तो उनको नहीं अंदाज है कि जनता कितना चिड़ी हुई है इससे वजह से।
आ, मुख्तार की मौत के बाद सामाजिक रूप से अगर हम देखें तो दो तरह की चर्चाएं चल रही हैं। एक तरफ तो लोग कह रहे हैं कि देखिए बुराई का अंजाम बुरा होता है, एक अपराध के युग का अंत हुआ है, तो लोगों को सीखना चाहिए, युवाओं को सीखना चाहिए कि बुराई का अंजाम बुरा ही होता है, एक ना एक दिन कानून का शिकंजा आप पर कस जाएगा। और दूसरी तरफ कुछ लोग ये कह रहे हैं कि उसको जहर देकर मारा गया, उसमें कुछ परिवार के सदस्य भी शामिल हैं मुख्तार के, उसको मरवाया गया है।
देखिए, मुख्तार ने ये माहौल बनाने की कोशिश की थी कि हमको यहाँ पर सुरक्षा का खतरा है, जान का खतरा है <clears throat> और मेडिकल फैसिलिटीज़ हमको उत्तर प्रदेश में नहीं मिल रही हैं। उसका कारण ये था, तीन साल पहले की बात याद करिए, पंजाब जेल से जब इसको लाया जा रहा था, ये कितनी मशक्क़त किया था कि हमको उत्तर प्रदेश में ना आना पड़े।
हम्म।
वहाँ की तत्कालीन कांग्रेस की सरकार थी, इसके सपोर्ट में सुप्रीम कोर्ट तक गई थी, केस लड़ रही थी सरकारी खर्चे पे कि मुख्तार को वहीं रहने दिया जाए। कारण ये था कि ये उनको अनड्यू एडवांटेज देता था और इसका आर्थिक साम्राज्य वहाँ चल रहा था। जेल में रहें चाहे बाहर रहें, कोई फ़र्क इनको नहीं पड़ता था।
हम्म।
यही उत्तर प्रदेश में योगी जी के पहले के सरकारों में आपने मीडिया के माध्यम से आता था कि डीएम जेल में जाके बैडमिंटन खेल रहे हैं mukhtar ansari के साथ, तो कौन सा मैसेज आ रहा था।
हम्म।
लेकिन जब निजाम बदला, सख्ती हुई, तो मुख्तार पे ये डर बैठ गया कि मेरा भय का साम्राज्य जो कायम किया था वो ख़त्म हो रहा है, मेरा आर्थिक साम्राज्य ढह रहा है, गैंगस्टर एक्ट के तहत रिकवरी हो रही है। तो वो छटपटा इसलिए रहा था कि मैं यहाँ से उल्टे सीधे ब्लेम लगा के न्यायालय से किसी तरह रिलीफ पा जाऊँ और उत्तर प्रदेश से बाहर चला जाऊँ और फिर से अपना साम्राज्य कायम करूँ।
हम्म। हम्म।
लेकिन दुर्भाग्य उसका देखिए कि जो भय का साम्राज्य वो माहौल बना रहा था, उसी ने उसको लील लिया। उसने डर इतना उसके अंदर बैठ गया था कि मुझे कोई कब मार दे, कब हमें जहर दे दे, कब क्या है, और डर के मारे अटैक से उसकी मृत्यु की, जो जहाँ तक मैं साइकोलॉजी उसके रीड कर रहा हूँ उसको जानता हूँ, यही कारण है। कोई कितना बड़ा माफिया हो, उसका दिल बहुत छोटा होता है।
हम्म।
मैंने तो उत्तर प्रदेश के सभी माफियाओं को डील किया है और देखा है सामने, पैंट गीली हो जाती थी, कहना नहीं चाहिए मुझे, लेकिन जनता में ऐसा मैसेज देते हैं इन लोग कि कितने बड़े सुप्रीम हैं इन लोग।
हम्म। हम्म।
दस गाड़ी चलना, बीस पचास गाड़ी का वो ना, राइफल का नाल लेके दिखा, पब्लिक को दिखाना, ये सब इनकी आदत होती है अपने को सेव करने की, अपने डर को छिपाने की।
हम्म। शैलेंद्र जी, लेकिन एक और बात अचंभित भी करती है, हमें हमें अचंभित भी करती है और सोचने पर भी मजबूर करती है कि इस तरह के माफिया डॉन जो सरेआम बीच चौराहों पर लोगों की गोलियों से भूनकर हत्या कर देते थे, अब कृष्णानंद राय जी को देखिए, उनका जिस तरीके से मर्डर हुआ, सरेआम गोलियों से भून दिया गया, शिखा काट कर ले गए।
लेकिन जब ये सब आवरण हट जाता है,
उनकी पत्नी आज काशी विश्वनाथ दर्शन को पहुंची, उनके घर में 20 साल से दिवाली, होली दिवाली कोई त्योहार नहीं मना। तो इतने एविडेंस होने के बावजूद, चौराहों पे इस तरह के मर्डर होने के बावजूद भी ये लोग खुले घूमते रहे।
देखिए मैंने कहा ना कि तत्कालीन जो सरकारें थी उनकी छोट बड़ी सोची थी, छोटी सोच थी, वो इनका मदद लेके खास संप्रदाय विषय का वोट, विशेष वर्ग का वोट लेने के चक्कर में इनको सपोर्ट करती थी। और नतीजा आपने देखा कि उनकी सरकारें उस समय तो बन जाती थी, पब्लिक अवेयर नहीं थी, लेकिन अब उन लोग लगातार विपक्ष में बैठे हैं। जब सरकार किसी माफिया को खुलेआम समर्थन देने लगे तो माफिया चाहे चौराहे पे मारे चाहे घर में मारे, उसके लिए कोई बात नहीं होती। वो जानता कि मैं बच जाऊंगा, कोई एविडेंस गवाही देने मेरे खिलाफ न्यायालय नहीं आएगा, आएगा तो उसको भी निपटा दूंगा। तो ये हुआ है लगातार पिछले दशकों से, और इसी वजह से आज उत्तर प्रदेश बदनाम हो गया था।
हम्म।
लेकिन मैं धन्यवाद दूंगा माननीय योगी जी को कि इनके आने के बाद सब कुछ बदला है। आज उत्तर प्रदेश की पहचान बदल रही है। उत्तर प्रदेश के मॉडल की बात नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे की जा रही है। इन्वेस्टर समिट में लाखों करोड़ का इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट साइन होता है, एमओयू साइन होता है।
हम्म।
तो ये सब अब परिस्थितियां बदल रही हैं। और अब इस तरह के जो ब्लेम लगा रहे हैं लोग कि मार दिया गया, जहर दिया गया, ये न्यायालय में जांच का विषय है, एविडेंस जाएगा, अपने आप कवर हो जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी सामने आ जाएगा। और मेरी जो 10 साल का अनुभव है, ये सब फेक नहीं है, वहम है इन लोग का और कुछ नहीं है।
जी। ठीक है, अब ये बताइए कि ये भी कहा जा रहा है कि इसको सिर्फ माफिया डॉन नहीं बल्कि आतंकी भी कहा जाना चाहिए। जो माहौल जिस वक्त इसका अपराध या आप कह लीजिए कि इसकी तूती बोला करती थी, मऊ, गाजीपुर, आसपास के जो जिले हैं वहां पर, तो ऐसे बहुत से प्रकरण हुए, ऐसी बहुत सी बातें सामने आई बीच चौराहों पर, खुली सड़कों पर। एक जो मशीन गन वाला प्रकरण है उसको लोग आज भी याद करते हैं कि इतनी हिम्मत कैसे हो गई।
आ, देखिए, सही बात है, जिस तरह से इन सबों ने राज किया है पिछले सालों में, वो, वो पूरे उत्तर प्रदेश ने देखा है। मशीन गन हो चाहे के फोर्टी सेवन लहरा देना, चला देना, शिखा काट लेना, इनके लिए आम बात थी। लेकिन अब निज़ाम बदल गया, अब तो सामने सब कुछ है। अब तो ये जान की भीख ये मांगते हैं। क्या कारण था न्यायालय में इनको कन्विक्शन, कन्विक्ट नहीं किया जा रहा था, लेकिन आज न्यायालय में कन्विक्ट हो रहे हैं, साल भर के अंदर दो दो उम्र कैद की सज़ा हो गई। तो बदल गया, माहौल बदल रहा है, पब्लिक भी अवेयर हो रही है, यूथ खासकर काफ़ी अवेयर हो गया है।
हम्म हम्म
और अब इन लोग का समय ढलान पे है और कल की घटना के बाद अब तो और तेज़ी से सब बदलेगा।
हम्म शैलेंद्र जी, किसी भी आम आप देखिए अपराधी या गुंडा, उसको एक बड़ा माफिया या डॉन बनने के लिए तीन चीजों की आवश्यकता सबसे पहले होती है। पहला पैसा, हथियार और राजनीतिक संरक्षण। और धीरे धीरे मुख्तार के पास सब कुछ था। ऐसे लोगों का आर्थिक तंत्र भी इतना मजबूत होता है, देश के अंदर देश के बाहर ऐसे बहुत से कनेक्शन होते हैं जिनके चलते अगर ये जेल भी पहुंच जाएं तो इनके जो अपराध का तंत्र है या जो इनका नेक्सस है वो किसी न किसी रूप में एक्टिव रहता है। तो अब लीगल कार्रवाई मुख्तार पर हुई, लेकिन इस आर्थिक तंत्र को तोड़ने के लिए क्या किया गया? ये भी तो एक काला साम्राज्य था, ये भी तो एक काला पैसा था जिसको अपराध के माध्यम से एकत्रित किया गया।
बिल्कुल आप सही कह रहे हो, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। देखिए, इस योगी जी के पहले कभी भी गैंगस्टर एक्ट में इतनी रिकवरी नहीं की गई। सैकड़ों करोड़ इनके चाहती के अन्य किसी के हों रिकवर किए जा रहे हैं। तो इनके आर्थिक साम्राज्य को ही तो चोट पहुंचाई जा रही है। इनके जो गुर्गे थे एनकाउंटर मारे जा रहे हैं या जेल में हैं या भगोड़ा होके घोषित होके देश छोड़ के भागे हुए हैं, तो ये असर हो रहा है। रही बात आपने कहा कि इनको ये माफिया नहीं, अब तो ये आतंकवादी हैं। पोटा कानून जब लगाया था मैंने, आप उसमें देशद्रोह होता था, क्यों? क्योंकि जम्मू कश्मीर से जो सेना की राइफल थी वो चुरा के आई थी, देश विरोधी गतिविधियों में प्रयोग हो रहा था। ये पंजाब जेल में बैठ के खालिस्तानियों से संपर्क में थे, ये सब कुछ सामने है पब्लिक के। तो जो इन्होंने किया है, डीपी ओझा एक डीजीपी हुआ करते थे बिहार में, उनकी रिपोर्ट केंद्र सरकार को गई थी। उस रिपोर्ट में लिखा हुआ था कि आईएसआई के थ्रू वेपन्स आता था, मिर्जा बेग जो नेपाल में सांसद था उसके थ्रू शहाबुद्दीन, मुख्तार इन लोग लेते थे। तो ये सब रिपोर्ट में ऑन रिकॉर्ड है सब चीज़ें।
हम्म
तो देशद्रोह में तो लिप्त थे ही इन लोग, आतंकी थे ही, उसमें कोई छिपाने की बात थोड़ी है, ऑन रिकॉर्ड है सब कुछ।
हम्म जी।
और जो इनके समर्थन में खड़े हो रहे हैं उनका दुर्भाग्य मैं कहूँगा, वो इतनी समझ नहीं है उनको।
हम्म
जनता उनको खामियाजा अपने चुनाव में ही, इसी चुनाव में दे देगी और अच्छे तरह से।
बिल्कुल, कुल मिलाकर अपराध की ये पूरी दास्तान आज के युवाओं के लिए एक ही मॉरल छोड़कर जाती है, वो ये है कि अपराध के रास्ते पर देर जरूर है, अंधेर बिल्कुल भी नहीं है। बुराई का अंजाम बुरा ही होता है। शुक्रिया शैलेंद्र जी, और आपके उस जज्बे को भी जनता याद कर रही है कि कैसे आपने लगभग दो दशक तक एक माफिया के सामने खड़े रह करके ये संघर्ष किया है, ये लड़ाई लड़ी है। मुख्तार अंसारी और पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी का भी रिश्ता बताया जा रहा है। वो रिश्ता क्या था, इसको समझने की कोशिश करते हैं। मुख्तार के पिता थे सुभाउल्लाह, सुभाउल्लाह अंसारी मुख्तार के पिता थे। हामिद अंसारी और सुभाउल्लाह चचेरे भाई थे, यानी चाचा के बेटे। मुख्तार अंसारी के दूर के रिश्तेदार थे हामिद अंसारी। हामिद अंसारी रिश्ते में मुख्तार अंसारी के चाचा लगते थे। तो ये भी एक बात और एक दिलचस्प तथ्य निकल के सामने आया है। देश के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी और मुख्तार अंसारी का रिश्ता था। दरअसल मुख्तार के पिता और हामिद अंसारी चचेरे भाई थे और इस लिहाज से हामिद अंसारी मुख्तार अंसारी के चाचा लगते थे। और प्रयागराज से अगली खबर है, अब्बास अंसारी को नहीं मिली है हाईकोर्ट से राहत। जनाजे में जाने के लिए याचिका लगाई गई थी अब्बास अंसारी की ओर से, वहां से कोई राहत नहीं मिली है क्योंकि हाईकोर्ट में अर्जी मेंशन ही नहीं हो सकी। अब सुप्रीम कोर्ट में याचिका देने की तैयारी है और अब से थोड़ी देर में सुप्रीम कोर्ट में यह याचिका दी जाएगी। मुख्तार की मौत की पल पल की अपडेट हम आपको बता रहे हैं। अब से थोड़ी देर बाद अब्बास अंसारी सुप्रीम कोर्ट में याचिका उनकी तरफ से दायर की जाएगी कि मुख्तार के जनाजे में शामिल होने की उनको इजाजत दी जाए। दरअसल हाईकोर्ट का रुख किया गया था, लेकिन हाईकोर्ट में अर्जी मेंशन नहीं हो सकी थी और इसी अर्जी में जनाजे में जाने के लिए याचिका लगाई गई थी। अब से थोड़ी देर में यह याचिका सुप्रीम कोर्ट में भी लगाई जाएगी।
और सीधे अब आपको लिए चलते हैं, हमारे सहयोगी सर्वेश दुबे हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। सर्वेश, हाईकोर्ट में याचिका नहीं लग सकी, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट का रुख किया जाएगा। दूसरी तरफ पोस्टमार्टम चल रहा है मुख्तार अंसारी का, उससे जुड़ी क्या अपडेट है? वक्त बहुत कम है और जो लीगल अधिकार होते हैं, जो लीगल फोरम्स होते हैं अब्बास अंसारी की तरफ से, उनमें याचिका दायर की जा रही है जनाजे में शामिल होने के लिए।
देखिए, पोस्टमार्टम के बाद ये माना जा रहा है कि रूट पहले ही रूट चार्ट प्लान कर लिया गया है और बांदा से मुख्तार अंसारी के शव को गाजीपुर ले जाया जाएगा, जहां गाजीपुर में कब्रिस्तान में उनके शव को सुपुर्द खाक किया जाएगा। और चूंकि मुख्तार अंसारी का बड़ा बेटा विधायक अब्बास अंसारी कासगंज जेल में बंद है, ऐसे में परिवार की यह कोशिश है कि उनके सुपुर्द खाक में, उनके जनाजे में वो शामिल हो सके। इसके लिए मुख्तार अंसारी के जो अधिवक्ता हैं, जो इलाहाबाद हाई कोर्ट में उनसे जुड़े केसेस की पैरवी करते हैं, उन्होंने पहले ही कहा था कि आज वो कोर्ट में मेंशन करेंगे। दरअसल इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो कोर्ट नॉमिनेटेड है जस्टिस संजय सिंह की, वो कोर्ट आज नहीं बैठी थी। जस्टिस संजय सिंह आज अवकाश पर थे, जिसके चलते उनके कोर्ट में लगे सभी केसेस वो जस्टिस समित गोपाल की सिंगल बेंच में ट्रांसफर हो गए थे। हालांकि उस बेंच ने सभी मुकदमों की सुनवाई करने से इनकार कर दिया, जिसके चलते आज मुख्तार अंसारी के जो अधिवक्ता हैं वो अब्बास अंसारी को पैरोल दिए जाने या फिर जुडिशियल कस्टडी में जनाजे में शामिल होने के लिए जो अर्जी लगाने वाले थे, जो मेंशन करने वाले थे, उसको नहीं कर सके हैं। एक तरह से बड़ा झटका लगा है और इसके बाद अब जो है मुख्तार अंसारी के जो वकील हैं वो अब्बास अंसारी की ओर से सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल करने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म जी।
दूसरी ओर एक और जानकारी आ रही है कि चीफ जस्टिस की बेंच में भी मेंशन किया जा सकता है और ये कोशिश की जा सकती है कि वो किसी बेंच को नॉमिनेट कर दे और वो यहीं पर सुनवाई हो जाए।